अमारिका के नियॉक में चीन के दो एजेंट गिरफतार किये गए जिन पर अमारिका में चीन के सीक्रिट पुलिस स्टेशन चलाने कारोप है अमारिका के मीजिया के मताविक इन दोनों ने चीन की सेना के इशाले पर ये काम किया जिसकी खबर मिलते ही नियोक पुलिस ने उन दोनों को गिरफतार कर लिया अमारीकी मीजिया के मताविक चीन के ये एजेंट महां चोरी चिपे पुलिस स्टेशन चला रही थे उनका मकसद चीन से भागे हुए अपराधियों को ढूणना और उन पर देश लोटने के लिए दबाब डालना था लेकिन इसकी जानकारी उन्होंने अमारीकी अधिकारियों को भी नहीं दी पर पुर जा रहे थे लेकिन इसी दोरान वैशाली जिले में उनके काफिले में चल रही दमकल विभाग की गाड़ी का बैलेंस बिगड़ गया जिसके बाद वो डिवाइडर को पार करते हुए दूसरी लेन में एक आटो से जाटक रहे इस हादसे में छे लोग घायल हो बीज़पी ने मुक्रमन्तरी नितीश कुमार से स्तीफ़त अकी मांग कर दीके लें तो नितीश कुमार इस्तिफा देंगे ये भी लिख नहीं कभी नितीश सरकार में जिप्री सीम रहे सुशील मोधी ने भी बिहार सरकार पर हमला बोला पुलिस ने गुड़ू मुसलिम की तलाश तेज कर दी गुड़ू मुसलिम का सबसे भरोसे मंद गूरगा माना जाता है और पुलिस सुत्रों का दावा है कि अतीक के बाद गुड़ू मुसलिम ही वो शक्स है जिसे अतीक के सारे नेटवर्क की जानकारी है यहां तक कि पाकिस्तान से जिन हत्यारों को ड्रोन के जरीए पंजाब लाने की बात कई जा रही है वो काम भी गुड्डू मुस्लिम की देखरेक में ही होता था और इसी वज़े से पुलिस अतिक और अश्रफ से उसके बारे में कई बार सवाल कर चुकी थी लेकिन पुलिस सुत्रों से मिली जानकारी के मताबिक वो हत्या को अंजाम देने के बाद प्रयाग राज से भाग कर जहांसी पहुँच गया जहां वो और उसके साथी पांच दिनों तक रुके और फिर वहां से फरार हो गए लेकिन इसे पहले कि वो ये परदापाश कर पाता तीन शूटरों ने अतीक और उसके भाई अश्रफ को गोलियों से चलनी कर दिया